तो आपने थमनेल और टाइटल पढ़के समझ लिया होगा कि आज की वीडियो जो होगी वह फिक्सेटिव स्प्रीक कैसे यूज़ करते हैं उसके उपार है पर उससे पहले मैं आपको बता दो मैंने अपनी फिचली वीडियो में एक गिव अनॉंसमेंट किया हुआ था तो उस स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखा देता हूं कि यहां पर आरी होगे साइड में यहां पर मैंने कमेंट पेश कर देता हूं अपना जो वीडियो का लिंक था हो एक यूट्यूप कमेंट्स कि अरे यह तुम्हीं रही आ गया कमेंट्स पिक क्या है रैंडम ले तो चाहित्या देडिया स्वार्य अगर नाम लेने में मैंने अंगल तिक होगी भाई तु CID जोइन कर ले इतना कौफेट कैसे बना लेता है यार हमें भी सिखादे एक बार मेरा स्केच बना दे देखू मैं स्केश के स्केश में कैसे लगता हूँ मज़ा आता है तेरा वीडियो देखे तो आपने बोला एक बर मेरा स्केश बना दे तो जीत गए हो आप ही तो विनर है चैतिया डेडिया आप मुझे मेल कर सकते हो मेरी मेल आइडी जो है वह को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिख जाएगी इस मैंने बाकी सब आपके बाकी सब के कमेंट रिपढ़े बहुत प्यार दिया बहुत अच्छे से आपने बहुत अच्छे अच्छे कमेंट के है तो थैंक्यू सो मच और अगर आपका नाम नहीं आया है तो उदास मत दोना मैं हर टाम ऐसे गिववे करते रहोगा जबी भी मेरे माइल शोंस कम्प्लीट होते रहे तो और यह टाम थोड़ा अगले टाम आपको अच्छे से मिलेगा तो आप जो विनर है वह आप मुझ पिचर के मेल में खराब नहीं होती है तो आप मुझे मेल कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा मेल आइडी है तो अब आज की वीडियो शुरू करते हैं तो हम पहले बात कर लेते हैं कि fixative spray क्यों करना चाहिए और क्यों नहीं तो fixative spray जो रहते हैं वह जो आपके ड्रॉइंग हो जिसको अपने बड़ी मेहनल से बना है बहुत टाइम लगा कि है परस देगे बना है तो अगर उसको ऐसे ही छोड़त हो के तो आपके हाथ में या ख खराब हो सकती है तो वह प्रिवेंट करने के लिए fixative spray जो है वह यूज में आता है अगर आप इसको अपने ड्रॉइंग में स्प्रे कर देते हो तो उसके बाद में समझ नहीं होएगा तो वैसे कवैसे पढ़ा रहेगा जितने भी टैम्प है तो fixative spray बेसिकर इसे कारण के यूज होता है अब मैं बताता हूं कि fixative spray कैसे यूज करते हैं तो सबसे पहले आपको मास्क पहले लेना है क्योंकि यह जो fixative spray होता है वह ज्यादा फ्लेमेबल होता है और आपकी health के लिए भी खराब होता है तो इसे बहुत ही कम यूज करना रहते हैं और हो सके तो आउट् पहले लेते हैं अब के तो आपको भी यह वाला वियो दिख रहा होगा क्योंकि जो मेरा ट्राइबोर ता बड़ा वाला वो तूट गया है तो यह जो है वह गोड़ीला पॉर्स आपको शूटिंग जो खाला हो मैं गोड़ी गोड़ी गोरिला पॉर्स अब देख सकते हो कि अगर मैं अपने हाथ को यह कहीं पर भी मैं अगर स्केश्व रग दो तो खराब हो सकते हुए उसमें से जो ग्रीफार रहते हो निकल जाते हैं तो कैमेरा में तो इतना फोकस नहीं होता है पर अगर आप भी इसा करो गया तो खराब होता है तो इसे को प्रिवेंट करने के करते हैं तो मैं आपको पहले जो ड्रॉइंगा यह बता देता हूं यक्षे कुमार सहर की में नहीं थी इसका मैंने वीडियो अप्लोड नहीं किया क्योंकि मैंको वीडियो बनाने में एक आधा अफ्ता तो लग जाते हैं पर मैंनी अर्जेंटी टू हर दो दिन में कर गया तो इसका वीडियो नहीं बना पाया तो अब जो है कि आपको 25 सेंटीमेटर 20 22 25 सेंटीमेटर दूर रफना रहेंगा आपना फिक्सेटी स्प्रेइब जो पोट्रेट उससे और जो स्टेप तरी है वह उसे शेक कर देना अच्छे से यूज करने से पहले अच्छे से शेक कर तो अब आपको पहले तो विंडो खोल देनी है और अपने घर के सारे भी सब्सक्राइब बंद कर देना और फिर बाद में करना नहीं तो फिर आख पकड़ सकती है तो आप देख सकते मैंने बस खाली इतना से इस प्रेक है और आपकी जो ड्रॉइंग होगी वह अच्छे से प्रिवेंट हो जाएगी अच्छे से अब वह सालों साल तक अच्छे आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है और आपको इंफॉमेशन कुछ भी मिला है इसकी वीडियो से तो लाइक करो शेर करो कमेंट करो और मेरे चैनल पर मैं आर्ट के बा आपको इसी तरह के वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाय डू प्रैक्टिस दो इंफ्रू टेक कैर